इजरायली सेना के प्रमुख हर्जी हलेवी ने सात अक्टूबर की बरसी से एक दिन पहले ही ये दावा किया था कि उन्होंने हमास की सैन्य शाखा पर गाजा में जीत हासिल कर ली है, लेकिन उनके दावे की अगले ही दिन हवा निकल गई, क्योंकि हमास की सैन्य शाखा Al Qassam और Al-Quds Brigade ने मिलकर इजरायल के भीतर tel aviv में एम नाइंटी रॉकेटों की बौछार कर दी। इजरायली मीडिया के अनुसार इस हमले में कई लोग घायल हुए और इस हमले के बाद गाजा के अलग अलग इलाकों से ऐसे वीडियो सामने आए हैं जिन्हें देखकर ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगता कि गाजा में हमास की ताकत में कोई ज्यादा फर्क पड़ा हो, क्योंकि गाजा के जबालिया कैंप में इजरायली सेना ने दोबारा अपना ऑपरेशन शुरू किया था, जिसमें हमास ने उसके ऊपर जमकर गोला बारूद बरसाया है। हमास की Al Qassam Brigade ने इजरायली सेना पर किए गए हमलों का एक वीडियो जारी किया है, जो जबालिया कैंप के अल हावूज अल टुकरी इलाके का है, जिसमें अल कासिम के लड़ाके पहले तो एक बिल्डिंग में एक बम फिट करते हुए नजर आते हैं और उस बम को तार के जरिए रिमोट कंट्रोल से जोड़ दिया जाता है। उसके बाद वीडियो में कुछ इजरायली सैनिक उस बिल्डिंग के पास आते हैं और जैसे ही ये सैनिक इस बिल्डिंग में एंटर करते हैं, अल कासिम का लड़ाका रिमोट से उस बम को उड़ा देता है। इसके बाद हमास की al Quds Brigade ने वेस्ट बैंक के तुलकारम शहर के नूर शम्स से एक और वीडियो जारी किया है, जिसमें हमास ने इजरायली बलों के काफिले पर एक भीषण हमला किया है। वीडियो में आईडीएफ के तीन वाहन आते हुए दिखाई देते हैं, जिनमें से आगे वाली गाड़ी जैसे ही आगे बढ़ती है उसमें एक भीषण ब्लास्ट होता है। इसके बाद वीडियो में एक और आईडीएफ की जीप में भयानक ब्लास्ट होता है और उसके बाद अलग अलग जगहों पर इजरायली सेना की गाड़ियों में धमाके होते हैं। Al Quds Brigade ने गाजा के बैत हुन्नून से एक और वीडियो जारी किया है, जिसमें पहले एक स्नाइपर एक इजरायली सैनिक को निशाने पर लेता है और फिर टारगेट लॉक होने के बाद सीधे फायर कर देता है, जिसके बाद आईडीएफ का सैनिक नीचे गिर पड़ता है। इसके बाद इस वीडियो में आगे कुछ रॉकेट आसमान को चीरते हुए दिखाई देते हैं। हमास ने दावा किया कि उसने ये रॉकेट जेरोट शहर की तरफ दागे हैं।
हमास ने एक और वीडियो जारी किया है जिसमें उसने रफा के पूर्वी इलाके से रजूम एक सौ चौदह एम एम की मिसाइलें दागी हैं। वीडियो में देखा जा सकता है कि मिसाइलें आसमान को चीरते हुए ताबड़तोड़ इजराइल की तरफ फायर हो रही हैं। इजराइल और हमास के बीच युद्ध शुरू हुए एक साल का वक्त हो चुका है और एक सौ एक इजरायली बंधक अभी भी हमास के कब्जे में हैं। जिस हमास को खत्म करने के लिए नेतन्याहू ने कसम खाई थी, वो गाजा में अभी भी इजरायली सेना को तगड़ी चुनौती दे रहा है। और अब आईडीएफ की हिजबुल्लाह के साथ जंग के चलते कहीं ना कहीं इजरायली सेना की पकड़ गाजा में ढीली पड़ रही है, जिसके चलते हमास अब और ज्यादा भीषण हमले कर रहा है।